नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane asan में। दोस्तों, हमारी बहुत ही खूबसूरत सीरीज चल रही है होलिस्टिक वेलबींग के ऊपर। हम जान रहे हैं कि किस तरह से हमारा अन्न वो हमारे मन पर कैसे प्रभाव डालता है। इसके बारे में और भी जानकारी जानने के लिए हमारे साथ है करमजीत सिस्टर जी। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, अ, हमने कई सारी बातें जानी आपसे इस सीरीज़ में अभी तक, जिसमें मुझे सबसे खूबसूरत बात ये लगी कि अगर हमें अपने आप को स्वस्थ बनाना है तो पहल हमें खुद करनी पड़ेगी। हमारी चॉइसेस जो होगी वही हमारी डेस्टिनी डिफाइन करेगी।
जी।
सिस्टर, अब मैं जानना चाहती हूँ कि, अ, जैसे अगर हम, अ, सूत्रों की बात करें तो कई सारे सूत्र आपने हमें बताए, उसमें कई सारी बाकी भी हैं, तो उसमें सबसे, अ, कौन सा वाला आज हम डिस्कस करने वाले हैं?
अ, पिछले ही एपिसोड में हमने सोने के डायरेक्शंस, दिशाओं के बारे में थोड़ा जिक्र किया था।
जी।
आज उसी को आगे लेके जाएंगे।
जी।
तो उसमें आ, हम ये देखें, हालांकि हमने डिस्कस किया था कि जब हम सोते हैं तो हमारा सिर कभी भी नॉर्थ डायरेक्शन में नहीं होना चाहिए।
हम्म। ओके।
इसका विशेष ध्यान रखें। कभी भी जब सोते हैं, चाहे दिन में सो रहे हैं चाहे रात में सो रहे हैं, या हमारा बेड, हमारे रूम में, बेडरूम्स में जिस डायरेक्शन में हमारा बेड रखा हुआ है, अगर उसका डायरेक्शन गलत है तो आप पिल्लो उठा करके नॉर्थ की साइड ना रखें, साउथ या ईस्ट की तरफ रख करके सोएं। अगर इन केस बेड की डायरेक्शन आपकी नॉर्थ की तरफ है तो एटलीस्ट सोने के टाइम नॉर्थ में ना सोएं।
ओके।
अगर बेड की डायरेक्शंस ही आप चेंज कर सकते हैं तो सबसे अच्छा। तो इसका खास ख्याल रखें कि जब भी सोना है हमारा जो सिर है वो नॉर्थ में नहीं होना चाहिए।
ओके।
बिकॉज नॉर्थ डायरेक्शन में जब धरती के नॉर्थ पे हम सोते हैं, बॉडी का नॉर्थ और धरती का नॉर्थ, फोर्स ऑफ रिपल्शन काम करता है। एंड रिपल्शन से क्या होता है, बॉडी में कंट्रैक्शन होता है, मतलब वो सिकुड़ता है, कंट्रैक्ट होता है।
ओके।
तो उस वो हमारी बॉडी के लिए अच्छी चीज़ नहीं है सिकुड़ना। और अगर हम ईस्ट या साउथ उस तरफ सोते हैं, साउथ में सोने से it gives force of attraction, वहाँ फोर्स ऑफ रिपल्शन काम कर रहा है, साउथ में सोने से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, तो बॉडी में इलास्टिसिटी बढ़ती है। और इन इनफैक्ट जिन बच्चों की हाइट छोटी है, जो भी छोटी उम्र में है और आप चाहते हैं कि बच्चों की हाइट लंबी हो, तो उन्हें हमेशा साउथ की तरफ सिर करके सोना चाहिए, जो उनकी हाइट को इंक्रीज करने में भी मदद करेगा, because it helps in elasticity.
Okay.
वाओ! ये तो बहुत ही यूनिक बात आज आपने बताई है। अ, सिस्टर इसमें क्या साइंस अ, रोल प्ले करता है? बिकॉज़ अ, बॉडी एक ऐसी चीज़ है जो मुझे लगता है कि नेचुरली वो क्रि मतलब ग्रोथ होता है, but this is something very new that you are sharing. तो इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है exactly?
Force of gravity, gravitational force, science is only the gravitational force.
okay. जी।
लेकिन समझ हमारी जो आयुर्वेद में जिस सूत्र में वाग्भट जी ने बताया, तो उन्होंने इस चीज़ को क्लियर किया है कि सोने की दिशाएं अगर हमारी सही हों तो आपकी स्लीपलेसनेस वो कम होगी।
जी।
जैसे मान लीजिए आप अगर सिर नॉर्थ की तरफ रख के सोते हैं तो सपने ज़्यादा आना, रेस्टलेसनेस होना, स्लीप साउंड ना होना, इंसोमनिया जिसे हम कह देते हैं, ये प्रॉब्लम्स होती हैं।
हम्म, हम्म।
अब आप सो रहे हैं गलत डायरेक्शन में, लेकिन नींद ना आने की वजह से डॉक्टर के पास जा कर के ले रहे हैं नींद की गोलियां। तो स्लीपिंग पिल्स लेना सोल्यूशन तो नहीं है, इनफैक्ट उसका बुरा प्रभाव आपके लिवर और किडनीज पे पड़ता है For a long term अगर आप लेते हैं।
Right. Right.
अगर आप अपनी दिशा ही ठीक कर लें, रूम के डायरेक्शन में, रूम को आप देखें कि मेरा बेड किधर मैंने सेट किया हुआ है, अगर वो नॉर्थ में है तो उसको आज ही चेंज करें, उसको आप साउथ की तरफ रखें।
ओके.
जी, तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स जो है, this is the science behind sleeping in the different directions of the earth. कि धरती के अनुसार हम किस डायरेक्शन में सो रहे हैं।
Okay.
धरती के नॉर्थ पे कभी नहीं सोना, जब भी सोना है it should be in the south.
Okay.
तो साउथ में सोने से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा, नॉर्थ में सोने से फोर्स ऑफ रिपल्शन काम करेगा। इसीलिए जब किसी की मृत्यु होती है तो आफ्टर डेथ उसको नॉर्थ में प्लेस किया जाता है।
Okay.
यस, घुमा करके सिर जो है वो नॉर्थ की तरफ रखा जाता है और बाद में उसको अग्नि दी जाती है।
Okay.
Because force of repulsion जो है, थोड़ा भी अगर कुछ बॉडी में एनर्जीज या कुछ बचा है वो रिपेल हो जाएगा, इट विल गो अवे. तो जीते जी कभी भी नॉर्थ में ना सोएं।
ओके.
हाँ, हमें एनर्जी चाहिए, हमें एनर्जी लूज नहीं करनी है, हमें एनर्जी लेनी है धरती से, प्रकृति से। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तभी काम करेगा अगर हमारा सिर साउथ में हो, पैर हमारे भले नॉर्थ में हो।
ओके.
जी।
जी। सिस्टर जैसे अ, जो गृहस्थ व्यवहार में रहते हैं या फिर जो बच्चे हैं या फिर अ, जो हमारे संन्यासी हैं, इन लोगों के लिए भी अलग-अलग डायरेक्शंस रोल प्ले करते हैं?
जी बिल्कुल। वाग्भट जी ने जैसे आयुर्वेद में मेंशन किया है, संन्यासी और सेलिबेसी प्रैक्टिस करने वाले, ब्रह्मचर्य में रहने वाले लोग तो इसको जानते ही होंगे।
जी।
सन्यासियों को अपने ग्रंथों और शास्त्रों के माध्यम से ये चीज़ों की नेचुरल नॉलेज होती है कि उनको अपना सिर हमेशा ईस्ट में रख के सोना चाहिए।
ओके।
जो सेंट्स हैं जो ब्रह्मचर्य में रहते हैं या घर में भी रहते हैं बट सेलिबेसी में हैं, तो they should place their head in east, because east direction सूरज की डायरेक्शन है, सूर्य की डायरेक्शन है, चढ़ती कला की डायरेक्शन है।
Okay. जी।
तो उसमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और फोर्स ऑफ रिपल्शन दोनों ही न्यूट्रल हो जाते हैं।
Okay.
Yes, it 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 stays neutral. East में it stays neutral, south में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है। वो गुड स्लीप, साउंड स्लीप, बहुत अच्छी नींद विदाउट सपने, विदाउट एनी ड्रीम्स, उसमें हेल्प करेगा और आपको health अच्छा रहेगा। नींद पूरी होगी तो नेचुरल है कि आपकी वर्क एफिशिएंसी काम अच्छी करेगी। तो इसलिए साउथ में सोना बच्चों के लिए भी ज़रूरी है, जिन बच्चों को अपनी हाइट बड़ी करनी है, जो अभी छोटी उम्र में हैं, जिनकी हाइट बड़ी होने के अभी चांसेस हैं, तो उसके लिए आप इस चीज़ को प्रैक्टिस करें।
एब्सोल्युटली। Right.
अपने बच्चों को ये गाइड कर सकते हैं दर्शक। और जो लोग गृहस्थ में रहते हैं, फैमिली लाइफ में हैं, उनको अपना सिर साउथ में प्लेस करना चाहिए। तो वो साउथ डायरेक्शन में सोएं, it's it it gives force of attraction.
Okay.
पर नॉर्थ में कभी ना सोएं बिकॉज वो फोर्स ऑफ रिपल्शन देता है।
Okay. बहुत ज़्यादा, राइट।
जी, तो इन चीज़ों का हम ध्यान दे सकते हैं अपने जीवन में। और आप देखेंगे कि इसी से आपकी साउंड स्लीप आनी शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल।
जिनको डिप्रेशन, इंसोम्निया और इस तरह की दिक्कतें आती हैं या रात को बार-बार उठते हैं, नींद नहीं आती, बार-बार उठ कर के फिर वो स्लीपिंग पिल लेके फिर सोते हैं, तो अगर आप डायरेक्शन चेंज कर लेंगे और रात का भोजन थोड़ा जल्दी खा करके साउंड स्लीप लेंगे और साउथ के डायरेक्शन में सिर रख के सोएंगे, तो आप देखेंगे थोड़े ही दिनों में आपका स्लीप साइकिल, आपका सर्काडियन साइकिल जो है, सर्काडियन रिदम है बॉडी का, वो डे एंड नाइट का जो पैटर्न है वो अपने आप सेट हो जाएगा।
हुँ, हुँ। राइट। जी। सिस्टर जैसे अ, आप बात कर रहे हैं डायरेक्शंस की, कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग इन चीज़ों को मानते नहीं हैं। जैसे अ, नॉट नेसेसरी कि सभी इस बिलीफ सिस्टम के साथ में अ, स्ट्रांगली बिलीव करते हैं कि ऐसी चीज़ें वर्क करती हैं।
हम्म हम्म
अ, स्पेशली आज की जो यंगर जनरेशन है अ, they are very free, they are very liberal. तो अ, ऐसे में उन लोगों के लिए आपका क्या कहना है? बिकॉज़ क्या है, ये तो साइंस है, आप कह रहे हैं ये साइंस है, लेकिन बिकॉज़ ये ए, कहीं न कहीं हमारे अ, जनरेशन से चलता आ रहा है ये बातें, तो अ, लॉट ऑफ यंगस्टर्स उस चीज़ से रिलेट नहीं कर पाते।
हम्म यस।
उन लोगों के लिए आपका क्या कहना है?
इसका तो सीधा-सीधा ये मतलब निकलता है कि जो हमें मालूम नहीं वो साइंस ही नहीं। <laughs> यस, तो ऐसा तो नहीं है।
<laughs> Okay, yes.
आप देख लीजिए, एक बहुत अ, सरल सा एग्जाम्पल मन में आ रहा है। गुरु नानक देव जी ने गुरु ग्रंथ साहब में, जपजी साहब में जो मेंशन किया है, कुछ ऐसी बातें मेंशन करी हैं जो आज भी साइंस नहीं जानती।
ओके.
ऐसी ऐसी बातें उन्होंने गुरु ग्रंथ साहब में इतने वर्ष पहले वो सब कह दिया जो आज साइंस के फैक्ट्स अगर उठा करके देखें तो वो रिलेट कर सकते हैं।
हम्म।
तो Ayurveda is in itself a science. This body is itself a science. Science is nothing, science is nothing which is beyond this.
Right.
Science हमारे से शुरू हुई है। एक छोटा सा बच्चा पैदा कैसे होता है माँ के पेट से, it itself a science, it's not emotion, वो एक साइंस है। कैसे हो रहा है, कैसे प्रकृति में ये इतनी बड़ी ताकत है कि आप एक शिशु को जन्म दे सकते हैं, तो बहुत बड़ी साइंस है।
राइट।
तो वी कैन से, अब जो लोग कहते हैं, ऐसे आपने पूछा कि वो नहीं मानते, इसका मतलब वो धरती के north south east west directions को भी नहीं मानते होंगे।
<laughs> नहीं, ये तो <laughs> ये तो सभी मानते हैं।
वेरी सिंपल। यस, तो हमने नॉर्थ में जाके नहीं देखा, हमें साउथ ईस्ट और वेस्ट में जाकर के नहीं देखा, हम बस कंपास रखते हैं और बताते हैं इधर नॉर्थ है, इधर ईस्ट है, इधर वेस्ट, इधर साउथ है।
राइट।
यस, हमें सिर्फ स्कूल में बताया जाता है कि ये north south east west directions होती हैं इंडिया के मैप में, वहीं से हम सीखना शुरू करते हैं डायरेक्शंस।
राइट। हम्म हम्म। राइट, राइट.
यस, तो फिर मान कैसे लिया, जाए बिना कैसे मान लिया?
<laughs> So true.
इसका मतलब है सिर्फ स्कूल में जो बताया गया उसको हमने मान लिया तो वो साइंस है, जो बताया नहीं गया वो साइंस नहीं है। It is only the lack of knowledge.
Hmm.
क्योंकि जिन बातों को समाज में खोल कर नहीं रखा गया या हमारे अनफॉर्चुनेटली एजुकेशन सिस्टम में आयुर्वेद का ज्ञान कभी बांटा नहीं गया, तो नेचुरल है उसको अडॉप्ट करना आज के यंगस्टर्स को और बच्चों को मुश्किल लगेगा।
राइट.
लेकिन अगर वो किताबों में डाल दिया जाए और बच्चों को बचपन से ये चीज़ें सिखा दी जाएं, तो शायद आ, कभी भी वो ये नहीं कहेंगे कि ये पुरानी बातें हैं या ये मिथ्स हैं या हम ये साइंस नहीं है, हम इनमें नहीं मानते, बिकॉज इंफॉर्मेशन की कमी है, दैट्स इट.
राइट.
ऐसा नहीं है कि इंफॉर्मेशन नहीं है तो वो सत्य ही नहीं है। या
Absolutely right sister, this is so beautiful. आपने इतनी सिंप्लीफाई करके हमें इस बात को बताया और मुझे ऐसा लगता है कि क्लैरिटी एक ऐसी चीज़ है, क्लैरिटी ब्रीथ्स पावर।
जी,
अगर आप क्लियर है कि भाई एग्जैक्टली आपकी लाइफ में आपको क्या करना है, तो आप पावरफुल बन जाते हैं, फिर आपको कोई हरा नहीं सकता।
एग्जैक्टली
सबसे मेन चीज़ सिस्टर, अभी इस डायरेक्शंस की जब हम बात कर रहे हैं, इसमें एक और चीज़ जो होती है वो होती है, मैंने सुना है कि ये डायरेक्शन शुभ है या ये डायरेक्शन ठीक नहीं है, तो ये किस तरह का रोल प्ले करता है?
जी, वो दशा की बात है।
ओके।
जैसे राहु केतु और बृहस्पति की दशाएं होती हैं, वो दशाएं हैं जिसको शुभ या अशुभ माना जाता है।
अच्छा। ओके।
लेकिन इसमें एक और बात निकल के आती है, दर्शकों दर्शक शायद इससे खुश होंगे जानकर, ये चीज़ मैंने भी अपने स्टडीज़ में करके देखी है जब मैं छोटी थी, कि छोटे बच्चों से लेके बड़े तक जो भी पढ़ पढ़ रहा है व्यक्ति, जो स्टडी में है, जो कुछ अध्ययन करते हैं, रिसर्च करते हैं, उन्हें अपना चेहरा नॉर्थ की तरफ रख करके स्टडी करना चाहिए।
जी। जी। Okay।
Facing north, we should face north and then study. तो आप देखेंगे कि आपके स्टडी पर भी इसका पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है।
ओके।
कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा, आपका फोकस बढ़ेगा, आप जो पढ़ेंगे आपको याद रहेगा, आपको भूलेगा नहीं। तो this is this always helps. तो इस चीज़ को वास्तुशास्त्र में भी सिखाया जाता है। जो लोग वास्तुशास्त्र के एक्सपर्ट्स होते हैं, आप उनसे कभी भी पूछ के देखिए तो वो भी बच्चों को बताते हैं कि आप नॉर्थ फेसिंग करके बैठेंगे तो आपका पढ़ना, लिखना, अध्ययन करना, रिसर्च करना, याद रहना, ये सारी चीज़ें इम्प्रूव होती हैं।
जी। How beautiful.
Yes.
Sister, जैसे आपने कहा कि डायरेक्शंस की जब हम बात करते हैं, अ, हमने क- भगवान ने कभी किसी चीज़ में भेदभाव नहीं किया कि भाई you know कि इस बच्चे को मैं कम दूंगा, इस बच्चे को मैं ज़्यादा दूंगा।
हम्म। जी।
तो अ, ये जो डायरेक्शंस का जो ये कॉन्सेप्ट है ओवरऑल, ये अ, मतलब किस बेसिस पे इसको क्रिएट किया गया था? आपने कहा ग्रेविटी की वजह से, right? One reason is gravity. Any other reason that is there in this?
There is no religious or spiritual reason behind it.
Okay.
It is only a science.
अच्छा, only science. Okay okay okay
It's only a science. या इसको हम भेदभाव में नहीं ला सकते।
ओके.
ऐसा नहीं है सभी दिशाएं सभी दशाएं अच्छी हैं, पॉजिटिव हैं, हमारी सोच अच्छी होनी चाहिए, एक्सेप्टेंस पावर होनी चाहिए, लेकिन वी शुड अंडरस्टैंड कि जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स इस धरती पे काम करती है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी काम करती है, उसका प्रभाव हमारे शरीर पर भी पड़ता है।
जी। जी। राइट।
दैट इज़ वाई ये डायरेक्शंस जो हैं उसका प्रभाव हमारे शरीर और मन के ऊपर पड़ता है। तो इसलिए ये सारी साइंस है जो वास्तुशास्त्र में या आयुर्वेद में इसका थोड़ा जिक्र किया गया है कि अगर आप अपने जीवन को और अच्छे से चलाना चाहते हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं, हाइट लंबी करनी है, गृहस्थ में हैं या ब्रह्मचर्य में हैं, तो ये चीज़ें सिर्फ एक हेल्पिंग फैक्टर्स हैं।
ओके।
ऐसा नहीं है कि इनकी वजह से कुछ नुकसान हो जाएगा या बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा, लेकिन these are the helping factors, these are the supporting factors.
हम्म। Okay.
मतलब चार चांद लगाने वाली बात है कि जी रास्ता तो ले ही लिया है, लेकिन उस रास्ते पर अगर फूल और इकट्ठे कर लिए जाएं तो रास्ता और खूबसूरत हो जाता है।
और भी ज़्यादा।
तो इसलिए ये सारे हेल्पिंग सपोर्टिंग फैक्टर्स हैं हमारी लाइफ के लिए कि इनकी नॉलेज से हम और बेटर ज़िंदगी जी सकते हैं।
वाओ! सिस्टर एक्चुअली मैंने कहीं पर ये सुना था कि अ, जब हम कोई डायरेक्शन में सोते हैं जो गलत है, जिस तरह से आपने कहा, तो उससे अ, हमारा ब्लड रश रॉन्ग डायरेक्शन में जाता है, मतलब सर पे जाता है, ऐसा कुछ मैंने सुना था।
यस, जो हमने फोर्स ऑफ रिपल्शन की बात करी है कि अगर हम नॉर्थ डायरेक्शन में सोते हैं, धरती के नॉर्थ पे सोते हैं और शरीर का भी नॉर्थ है, तो उससे ब्लड प्रेशर बढ़ता है।
ये क्या कॉन्सेप्ट है? हाँ, हाँ।
It increases the pressure on the blood.
अच्छा।
हमारे ब्लड के ऊपर प्रेशर बढ़ने लगता है और ब्लड प्रेशर का कंट्रोल भी आउट हो जाता है।
ओ।
इसलिए जिन पेशेंट्स को बीपी की प्रॉब्लम है वो एक बार ये चेक करें कि रात को सोते हुए उनका सिर नॉर्थ की तरफ तो नहीं है।
ओ, ओके।
ज़्यादातर क्या होता है, ब्लड प्रेशर की जो प्रॉब्लम है पेशेंट्स को वो रात के टाइम पे आती है। ब्लड प्रेशर उनका एकदम से बढ़ जाएगा रात के टाइम पे।
हम्म।
It's around I think one और टू ओ क्लॉक, बारह से दो के बीच में उनका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा।
अच्छा।
तो वो चेक करें एक बार रात को सोते हुए, कंपास अपने पास रखें या मोबाइल में ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप एक बार चेक करें अपने पिल्लो पे रख के कि where is my pillow placed, is it in the north, तो उसको तुरंत शिफ्ट कर लीजिए।
Okay। हम्म।
फिर आप देखेंगे कि जो ब्लड प्रेशर है, बॉडी के ऊपर जो प्रेशर आ रहा है, वो नेचुरली कम होना शुरू हो जाएगा।
वाओ।
और ऐसे ही ऑपोजिट अगर आप साउथ में या ईस्ट में सिर रख के सोते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा, वो बढ़ेगा नहीं कभी भी।
सिस्टर, आपने जो ये डायरेक्शंस की बात कही, ये हमें बहुत मदद करेगी और हमारे ऑडियंस को भी बहुत मदद करेगी। अब मैं जानना चाहती हूँ सिस्टर कि जैसे हम सुबह उठते हैं, दिनचर्या हमारी हेक्टिक रहती है, सुबह उठते साथ हम भागना शुरू करते हैं, लेट हो गए, सबसे पहले तो लेट हो गए, उसके बाद भागते हैं हम कि भाई ये ख़त्म करना है, उधर पहुंचना है, ऑफिस पहुंचना है, घर में बच्चों को स्कूल तक पहुंचाना है, बहुत सारी चीज़ें हम सुबह से लेकर रात तक कर रहे होते हैं। लेकिन हमें कहीं ना कहीं एक ठहराव जो ज़िंदगी में चाहिए होता है, जो सुकून चाहिए होता है, वो नहीं मिल पाता। उसके लिए भी कुछ आयुर्वेदा के सूत्र हैं जो हमें मदद कर सकते हैं?
अ, सूत्र तो नहीं कह सकते, लेकिन मेंशन ज़रूर सूत्रों में कहीं ना कहीं होगा, because there are seven thousand sutras given by Vagbhata ji.
ji.
लेकिन ये नेचुरोपैथी एंड आयुर्वेदिक लाइफस्टाइल में, लाइफ साइंसेज में ये एक नेचुरल समझ है और बहुत ही सरल सा फॉर्मूला है सबके लिए, to flow with the flow of sun.
Okay.
Very easy. सूर्य के साथ साथ चढ़ना और ढलना अगर हमारा सिंक्रोनाइज हो जाए जीवन का, तो आप देखेंगे कि you will be leading a very beautiful and smooth life.
Wow.
क्योंकि सूर्य जब चढ़ता है तो कितना धीरे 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 उगता है।
Hmm.
उगता हुआ सूरज देखें, बहुत ही शांत, बहुत ही शीतल और बहुत ही सुकून भरा होता है। तो ऐसे ही जब आप उठते हैं, शनय शनय धीरे धीरे उठें, पहले meditation करें, फिर प्राणायाम करें, उसके बाद योगा करें, देन एक्सरसाइजेस करें।
Right.
तो this is slow to fast.
Okay.
फिर एक्सरसाइजेस के बाद आपने यू विल टेक बाथ, या पहले कोई बाथ लेता है, कोई बाद में लेता है, उसके बाद you will rush to your breakfast and then your work और जॉब और स्कूल और कॉलेजेस, वर्क प्लेस पे आप जाएंगे। तो then फिर आपका सारा दिन बहुत फास्ट वर्किंग रहती है, अच्छे से एक्टिव रहते हैं, एनर्जीज पूरी होती हैं और आप काम करते हैं।
Right.
फिर जैसे ही दिन ढलना शुरू होता है, सूरज भी ढलने लगता है, खुद को भी ढलना शुरू करें। उसी के साथ साथ from morning slow to fast and then in the evening fast to slow.
Okay. Okay.
Again सूरज के साथ ही ढलना शुरू करें, जैसे राइज हुए थे वैसे ही अब दिन सेट हो रहा है, तो आप खुद को भी उसके साथ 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 ढलते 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 अपनी रात तक अपने आप को स्लो मोड पे लेकर के आके लाइट भोजन करके एंड then अपने आप को विश्राम दें। तो भोजन का भी ऐसे ही है, मॉर्निंग में बिल्कुल light to heavy and then heavy to light. तो ये आपके दिन की पूरी एक ग्राफ बन गया, like slow to up and then down, so it's slow to fast and then fast to slow.
Okay.
तो ये बहुत ब्यूटीफुल एक ग्राफ बन जाता है हमारे पूरे दिन का। दिनचर्या अगर हमारी ऐसी सिंक्रोनाइज हो जाए with the nature, with the rising and setting of the sun, तो आप देखेंगे कि you will be leading a very smooth life, बहुत सुकून वाली ज़िंदगी जिएंगे।
सिस्टर, जैसे यंगर जनरेशन की अगर हम बात करें तो आ, उनका तो शुरुआत दिन, दिन का उधर से ही होता है, रात से, जहाँ पर पार्टीज होती है, जहाँ पर एंजॉयमेंट होता है, शायद वो ज़ोर ज़ोर से डांस कर रहे होते हैं, तो ऐसे में उनका रिदम तो पूरा ही डिस्टर्ब हो जाता होगा।
जी। Yes, that is why minds are disturbed.
Okay.
This is the reason कि आज आज younger generation they are finding peace everywhere around them, क्योंकि पीस अंदर नहीं है, सुकून अंदर नहीं है, ठहराव अंदर नहीं है।
जी।
तो उसको कंपनसेट करने के लिए late night parties, late night get togethers and drinking and hanging out with friends, ये सारी चीज़ें रात को होने लगती हैं। तो circadian cycle, sleep cycle, human bioclock सारा डिस्टर्ब होगा।
राइट।
जब सारी चीज़ें डिस्टर्ब होंगी तो नेचुरल है कि हमारी बॉडी और हमारा माइंड दोनों का ही साइकिल बिगड़ेगा। जब साइकिल बिगड़ेगा तो किसी को हेयर फॉल होगा, किसी को डिप्रेशन होगा, किसी को मूड स्विंग होगा, किसी को पीसीओडी होगा, किसी को कोई बड़े health इश्यूज होंगे।
राइट।
Then we will be visiting doctors कि मुझे स्लीपिंग पिल चाहिए, मुझे नींद अच्छी नहीं अच्छी नहीं आती, मेरा एनर्जी लेवल अच्छा नहीं है, मुझे वीकनेस बहुत फील होती है, थकावट बड़ी जल्दी होती है। फिर ये सारे उसके साइड इफ़ेक्ट्स निकल के आते हैं। तो वंस अ वाइल करना, हफ्ते में एक दिन कर रहे हैं, नो इश्यूज।
राइट।
सैटरडे संडेज है, संडेज को आप ये सब कर रहे हो या सैटरडेज कर रहे हो ताकि संडे लेट उठना है तो चलता है।
जी।
वन चीट डे आज के मॉडर्न जनरेशन को देखते हुए आई डू गिव कि ठीक है, आप चीट डाइट पूरे हफ्ते में एक दिन की चीट डाइट पूरे हफ्ते में या महीने में एक दिन रख लीजिए, दैट्स अ चीट डे कि उस दिन सब ऊट पटांग कर लो, लेकिन बाकी दिन तो अच्छा चले ताकि आपकी ज़िंदगी अच्छी चले।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। ब्यूटीफुल। सिस्टर, आज के एपिसोड में मुझे बहुत कुछ आपसे सीखने को मिला। मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि एक रिदम जो आपने हमारी ज़िंदगी में लाया है, इन बातों के द्वारा जो हम कहीं ना कहीं you know लड़खड़ा गए थे, इम्बैलेंस हो गए थे, जिसको आपने हमारी गाड़ी को पटरी पर लाया है, उसके लिए thank you so much.
इम्बैलेंस हो गए थे।
Thank you for coming in our show. Om Shanti.
Om Shanti. Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने जाना कि हमें अपना ख्याल खुद रखना है, हम खुद अपने health के लिए जिम्मेवार हैं। हमने कई सारी बातें आज जानी कि किस तरह से डायरेक्शंस, आप किस डायरेक्शन में सोते हैं, किस डायरेक्शन में आप अपना पढ़ाई कर रहे होते हैं, ये सभी चीज़ें हमने आज जानी कि ये डायरेक्शंस कितना बड़ा रोल प्ले करते हैं एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए। साथ ही साथ हमने ये भी जाना कि अगर हमारा जो शरीर है वो रिदम में है तो ऑटोमेटिकली आप हर क्षेत्र में सफलता पाएंगे। आपने ये एपिसोड में बहुत कुछ जाना होगा। उन सभी बातों को आप अमल में लाएंगे तो आप महसूस करेंगे कि आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane asan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane asan, brahma Kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.